SHIVKRUPA CLASSES पर मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा एसएससी जीडी 2022 का टेस्ट सीरीज नंबर 15 है, जिसमें हम लोग भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके एसएससी जीडी 2022 के एग्जाम के सिलेबस की रिकॉर्डिंग बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें, ताकि होने वाली एसएससी जीडी 2022 की परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर 15 को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question, Gandhi ji के विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के आंदोलन का लक्ष्य था। क्वेश्चन नंबर एक में बताना दोस्तों कि गांधी जी के विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के आंदोलन का लक्ष्य था। ए नंबर विकल्प है पूर्ण स्वतंत्रता, बी नंबर है ब्रिटिश विरोधी भावना पैदा करना, सी नंबर है कल्याण राज्य को प्रोत्साहन और डी नंबर है कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों यहाँ पे? कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन। गांधी जी के विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का आंदोलन का लक्ष्य था कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन। थोड़ा सा और इस बारे में बात करेंगे ताकि क्वेश्चन पूरी तरह से क्लियर हो जाए। दोस्तों स्वदेशी उद्योगों को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से, स्वदेशी उद्योगों को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का आंदोलन चलाया गया था। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। दो नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, भारत को अधिकार क्षेत्र का दर्जा। क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है दोस्तों, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा घुमा के पूछा जाता है, इसलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को हम सीरीज में डाल दिए हैं। क्वेश्चन है, भारत को अधिकार क्षेत्र का दर्जा यानी डोमिनियन स्टेट्स किस तारीख को मिला? ए नंबर है पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, बी है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, सी नंबर है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचास और डी नंबर विकल्प है पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, यानी विकल्प नंबर बी। भारत को अधिकार क्षेत्र का दर्जा यानी डोमिनियन स्टेट्स दोस्तों मिला था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। थोड़ा सा और इस बारे में बात करेंगे क्योंकि यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। माउंटबेटन योजना के आधार पर ही, माउंटबेटन योजना के आधार पर ही चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वतंत्रता विधेयक पेश किया गया तथा अठारह जुलाई जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इसे स्वीकृति मिल गई। इसके अनुसार देश को पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को दो डोमिनियनों भारत और पाकिस्तान में बांट दिया जाएगा। इस प्रकार भारत को इसी तिथि को डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा प्राप्त हो गया। तो आंसर क्या आया था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को, क्वेश्चन नंबर तीन, सॉरी दोस्तों।
क्वेश्चन है, गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा निम्नलिखित में से कौन सी है? बताना है तीन नंबर क्वेश्चन में दोस्तों, गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा निम्नलिखित में से कौन सी है? ए नंबर है सत्य, बी अहिंसा, सी धर्म और डी नंबर है सत्याग्रह। नीचे हमारे कूट के अनुसार विकल्प दिए गए हैं। ए नंबर है एक और तीन, बी है दो और चार, सी है एक और दो और डी है एक दो और तीन। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षाएं निम्नलिखित में से कौन सी हैं, ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर तीन में। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर सी, यानी एक और दो, सत्य और अहिंसा। सत्य और अहिंसा, ये दो चीजें दोस्तों गांधी जी की थी, सत्य व अहिंसा, यानी हमारा आंसर हो रहा है विकल्प नंबर सी एक और दो। ये धर्म है दोस्तों और सत्याग्रह है। सत्याग्रह इनका आंदोलन था, ना कि दोस्तों इनकी दोस्तों महत्वपूर्ण शिक्षाएं थी। ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों, काफी कंफ्यूजन क्रिएट करने वाला क्वेश्चन है। सत्य, अहिंसा, धर्म और सत्याग्रह दोस्तों एक साथ दे दिया जाता है। कभी कभी दोस्तों यहाँ कंफ्यूज होकर हम लोगों से गलतियां हो जाती हैं, तो आप ध्यान देंगे धर्म जैसी चीज़ इसमें नहीं आएगी इनकी महत्वपूर्ण शिक्षाओं में, और सत्याग्रह इनका आंदोलन था, यानी इनकी महत्वपूर्ण शिक्षाएं थी सत्य व अहिंसा। नेक्स्ट देखेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा का पहला सत्र शुरू हुआ था, या ऐसा पूछा जाता है दोस्तों संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी। दो तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए दोस्तों आंसर करते हैं हम लोग। ए नंबर विकल्प है सोलह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, बी नंबर विकल्प है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, सी नंबर है नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस और डी नंबर है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ छियालीस। तो यह हमारा सही आंसर होगा दोस्तों, संविधान सभा का पहला सत्र या पहली बैठक आप मान सकते हैं, ये हुई थी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। संविधान सभा की बैठक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को दिल्ली में आरंभ हुई, दिल्ली में आरंभ हुई। दो दिन पश्चात ग्यारह दिसंबर को संविधान सभा यानी सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अपना अस्थायी अध्यक्ष चुना। यहाँ से दोस्तों थोड़ा और चर्चा करेंगे, कोई क्वेश्चन बनते हैं, आप लोग ध्यान दीजिएगा। प्रथम सत्र या पहली बैठक पूछी जाए या संविधान सभा की प्रथम बैठक, तो आप 9 दिसंबर 1946 करेंगे दिल्ली में संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में। उसके बाद दोस्तों इसी दिन डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। इसके बाद दो दिन बाद आप कह सकते हैं 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। एक अस्थायी जो उसी दिन डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को और अस्थायी 11 तारीख को दो दिन बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। उसके फिर दो दिन बाद यानी 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया। ये तीन क्वेश्चन ध्यान देंगे दोस्तों, यहाँ से पूछे जाते हैं। फिर दोस्तों संविधान सभा की अंतिम बैठक पूछी जाती है या किस दिन स्वीकृति मिली, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, यानी 9 दिसंबर 1946 को प्रथम बैठक और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसकी आखिरी बैठक। नेक्स्ट देखेंगे फाइव नंबर क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन है दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित में से किसने 1945 में आज़ाद हिंद फौज की ओर से लाल किले के मुकदमे में पैरवी कर रहे वकीलों की अध्यक्षता की? बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। ए नंबर विकल्प है भोला भाई देसाई, बी नंबर है कैलाश नाथ काटजू, सी नंबर है सर तेज बहादुर सप्रू और डी नंबर है जवाहरलाल नेहरू। तो यह हमारा सही आंसर होगा दोस्तों भोला भाई देसाई, यानी विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इसके बारे में बात करेंगे, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। वर्ष 1945 में लाल किले में आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों के प्रसिद्ध मुकदमे की पैरवी कैलाश नाथ काटजू, सर तेज बहादुर सप्रू, आसफ अली, जवाहरलाल नेहरू, भूला भाई देसाई आदि कर रहे थे। तो इसमें दोस्तों हम लोग विकल्प में देख रहे हैं, तो अध्यक्षता पूछी गई थी, तो अध्यक्षता आएगी दोस्तों भोला भाई देसाई की। वकीलों के इस समूह की अध्यक्षता किसने की थी? भोला भाई देसाई। एक क्वेश्चन वो आंसर हम दोस्तों बार बार बोलते हैं ताकि आप बार बार सुनेंगे तो आंसर आप लोगों को लंबे समय तक याद रहेंगे। सिक्स नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संस्थापक बताना है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स में ए नंबर है महात्मा गांधी, बी नंबर है चितरंजन दास, सी नंबर है ए ओ ह्यूम और डी नंबर है लोकमान्य तिलक। तो हमारा आंसर क्या होगा दोस्तों? इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? A O Hume. A O Hume. दोस्तों इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक हो गए ए ओ ह्यूम और इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में। अठारह सौ पचासी में कहाँ पे? बम्बई में। नेक्स्ट देखेंगे सेवन नंबर क्वेश्चन, 1916 में क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों। ये सारे क्वेश्चन दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से। 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग मुस्लिम लीग एक दूसरे के निकट आ गए थे। क्यों आ गए थे ये हमें बताना। 1916 का दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन से क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। ए नंबर है लाहौर में, बी है अमृतसर में, सी है लखनऊ में और डी है हरिपुरा में। तो कहाँ पे निकट आ गए थे ये हमें बताना है। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों लखनऊ में, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा सा और बात करेंगे इस बारे में, आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्तों। वर्ष 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग लखनऊ में हुए समझौते के बाद एक दूसरे के निकट आ गए थे। नेक्स्ट देखेंगे एट नंबर क्वेश्चन, नरम दल और गरम दल, नरम दल और गरम दल के बीच फूट कहाँ और किस वर्ष में पड़ी थी? दोस्तों हम लोग जानते हैं एक बार कांग्रेस का यहाँ पे विभाजन हुआ था नरम दल और गरम दल में। पूछा जा रहा है दोस्तों कब हुआ था और कौन से अधिवेशन में हुआ था। ए नंबर है 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में, बी है 1885 में कांग्रेस के मुंबई अधिवेशन में, सी नंबर है 1886 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में और डी नंबर है 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? नरम दल और गरम दल के बीच फूट कहाँ और किस अधिवेशन में पड़ी थी? तो हमारा सही आंसर होगा 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में। 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में। थोड़ा और इसके बारे में बात करेंगे, यहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। नरम दल और गरम दल के बीच फूट वर्ष 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में पड़ी थी, जो कि हमारा आंसर है। इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रास बिहारी बोस ने की थी। किसने? डॉक्टर रास बिहारी बोस। वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से ये दोनों दोस्तों, जो दोनों नरम दल वहाँ गरम दल थे, फिर से एक हुए थे। जो हमारा पिछला क्वेश्चन था 1916 का, जो लखनऊ में अधिवेशन हुआ था, उसमें दोनों एक साथ हुए थे। और विभाजन कब हुआ था? 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर रास बिहारी बोस ने की थी। दोस्तों कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। कांग्रेस के इस अधिवेशन की अध्यक्षता कांग्रेस अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। तो दोनों क्वेश्चन क्लियर होगा दोस्तों। 1907 में जो कांग्रेस का विभाजन हुआ था 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में, उसकी अध्यक्षता की थी डॉक्टर रास बिहारी घोष ने। उसके बाद दोस्तों 1916 में जब नरम दल व गरम दल एक साथ फिर से हो गए लखनऊ अधिवेशन में 1916 के कांग्रेस के, उसकी अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। दोनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन क्वेश्चन है दोस्तों, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने के लिए कौन सा मुख्य कारण था, ये हमें बताना है। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने के लिए कौन सा मुख्य कारण था? ए नंबर है क्रिप्स मिशन की विफलता, बी नंबर है अंग्रेजों का द्वितीय विश्व युद्ध में उलझ जाना, सी नंबर है लोगों में घोर बेचैनी और डी नंबर है साइमन कमीशन की रिपोर्ट। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने के लिए कौन सा मुख्य कारण था? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों क्रिप्स मिशन की विफलता। क्रिप्स मिशन की विफलता। थोड़ा और इस बारे में बात करेंगे ताकि आंसर पूरी तरह से क्लियर हो जाए। ध्यान से देखिएगा तो सुनिएगा दोस्तों।
क्रिप्स मिशन ये कब आया था? 1942 में। बार बार पूछा जाता है, सबसे पहले ध्यान दीजिएगा। इसकी विफलता ने अंततः भारत छोड़ो आंदोलन को जन्म दिया। 7 से 8 अगस्त 1942 को बंबई के ऐतिहासिक ग्वालिया टैंक में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की वार्षिक बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद ने की। किसने? अबुल कलाम आज़ाद। जिसमें दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जिसमें वर्धा प्रस्ताव, कौन सा वर्धा प्रस्ताव यानी भारत छोड़ो की पुष्टि हुई। थोड़े बहुत संशोधनों के बाद 8 अगस्त 1942 को प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया और 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हुआ। बार बार पूछा जाता है कब भारत छोड़ो आंदोलन? 9 अगस्त 1942। नेक्स्ट सवाल करेंगे 10 नंबर क्वेश्चन, पूर्ण स्वराज्य की शपथ। क्वेश्चन है दोस्तों 10 नंबर हमारा, पूर्ण स्वराज्य की शपथ कांग्रेस के किस अधिवेशन में ली गई? पूर्ण स्वराज आप बार बार सुने होंगे दोस्तों। ए नंबर है कोलकाता, बी है लाहौर, सी है इस्लामाबाद है दोस्तों, इलाहाबाद है, सॉरी दोस्तों इलाहाबाद और मद्रास। ए कोलकाता, बी लाहौर, सी इलाहाबाद और डी नंबर है मद्रास। तो सही आंसर क्या होगा दोस्तों? यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा पूर्ण स्वराज की शपथ कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में ली गई। कौन से? लाहौर अधिवेशन में, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इस बारे में बात करेंगे दोस्तों, कई तरह से यहाँ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। कांग्रेस का जो चौवालीसवां अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लाहौर में हुई थी। ये कौन सा अधिवेशन था? नंबर चौवालीसवां था, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस। कौन सा अधिवेशन? जिसमें पूर्ण स्वराज की मांग हुई थी। इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि के समय जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर स्वतंत्रता का द्योतक तिरंगा फहराया। स्वतंत्र बार बार पूछा था दोस्तों, तिरंगा कब फहराया गया? वह 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चय किया गया और तभी इसी कारण से दोस्तों 26 जनवरी का दिन ही रखा जाता है, जो 1950 में दोस्तों हम लोगों ने मनाते हैं रिपब्लिक डे के नाम से, वो 26 जनवरी 1930 को मनाया जाता है। इसी कारण वो डेट रखा गया 26 जनवरी। नेक्स्ट सवाल करेंगे क्वेश्चन नंबर 11। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। 11 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, दी गई घटनाओं को उनके काल क्रमानुसार व्यवस्थित करें। दी गई घटनाओं को उनके काल क्रमानुसार व्यवस्थित करना है। ए नंबर है सिपाही विद्रोह, बी नंबर है वास्को डी गामा का भारत आगमन और सी नंबर है बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत। दोस्तों टेस्ट सीरीज लगाने का यही हमें बेनिफिट मिलता है कि हम हर तरह के क्वेश्चन से वाकिफ हो जाते हैं। क्वेश्चंस के लेवल, उनकी प्रकृति व कम समय में हम क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करें, इन चीज़ों का हमें अच्छा अभ्यास हो जाता है, जिसका पूरा फायदा हम लोगों को एग्जाम हॉल में देखने को मिलता है। तो हम लोगों को दोस्तों यहाँ पे व्यवस्थित करने हैं सिपाही विद्रोह, वास्को डी गामा का भारत आगमन और बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत। नीचे हमारा विकल्प है, व्यवस्थित करके क्रम से लगाने हैं कि सबसे पहले कौन सा हुआ था, उसके बाद कौन सा हुआ था और उसके बाद कौन सा हुआ था। तो सबसे पहले क्या है दोस्तों, हमारा है सिपाही विद्रोह। तो सिपाही विद्रोह कब हुआ था दोस्तों? अट्ठारह सौ सत्तावन में। कब? आप लोग अठारह सौ सत्तावन क्रांति पढ़ ही चुके हैं। तो सबसे पहले दोस्तों क्या आएगा, अट्ठारह सौ सत्तावन हम लोग लगाते हैं सिपाही विद्रोह। फिर अभी दोस्तों इसको क्रम से हम लोग करेंगे। ये मेरे दोस्तों थोड़ा टच नहीं चल रहा है। अट्ठारह सौ सत्तावन हो गया। उसके बाद क्या है दोस्तों, वास्को डी गामा का भारत आगमन। तो ये कब है दोस्तों? चौदह सौ अट्ठानबे। कब वास्को डी गामा भारत कब आया था? चौदह सौ अट्ठानबे, यानी दो पे ये हो जाएगा। और उसके बाद क्या है दोस्तों, उसके बाद है दोस्तों बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत। बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत, तो ये है पंद्रह सौ छब्बीस, यानी वास्को डी गामा का भारत आगमन चौदह सौ अट्ठानवे, सिपाही विद्रोह अट्ठारह सौ सत्तावन और बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत पंद्रह सौ छब्बीस। सब, सबसे पहले क्या है दोस्तों, चौदह सौ अट्ठानवे, यानी वास्को डी गामा का भारत आगमन। तो सबसे पहले आएगा दोस्तों हमारा बी, यानी दो, बी का मतलब दोस्तों दो होगा। उसके बाद आएगा दूसरा क्या है, बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत, जो हुआ था दोस्तों पंद्रह सौ छब्बीस में, यानी दो फिर तीन, और उसके बाद सबसे लास्ट में हुआ था सिपाही विद्रोह अट्ठारह सौ सत्तावन में। कब? अट्ठारह सौ सत्तावन में। तो दो फिर तीन और ती, उसके बाद दोस्तों ये एक, यानी दो तीन एक हमारा आंसर बनेगा, जो कि विकल्प नंबर सी है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस, बार बार पूछा गया दोस्तों समझौता है। पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस किसके बीच हुआ था? ए नंबर है नेहरू और अंबेडकर, बी है गांधी और अंबेडकर, सी है मालवीय और अंबेडकर और डी नंबर है गांधी और नेहरू। तो पूना समझौता किसके बीच हुआ था दोस्तों? गांधी और अंबेडकर के बीच में, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। इसके बारे में दोस्तों और बात करेंगे क्योंकि क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा। ऐतिहासिक पूना समझौता उन्नीस सौ बत्तीस महात्मा गांधी एवं भीमराव अंबेडकर के मध्य हुआ था, जो कि हमारा आंसर है। यद्यप इस पर गांधी जी ने स्वयं हस्ताक्षर नहीं किए थे, बल्कि इस पर अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। 24 सितंबर 1932 को हस्ताक्षरित इस समझौते में दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल के स्थान पर सामान्य वर्ग के तहत ही सीटें आरक्षित करने की व्यवस्था थी। तो ये थे दोस्तों हमारे फोर ट्वेल्व महत्वपूर्ण प्रश्न जिसको हम लोगों ने यहाँ सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किया होगा और देखे होंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। दोस्तों टेस्ट सीरीज से आपके क्वेश्चन अगर कम सॉल्व होते हैं तो टेस्ट सीरीज का आप लोग पुनः रिवीजन जरूर करें, क्योंकि दोस्तों ये आपके एग्जाम के सिलेबस के संभावित प्रश्नों पे बनाए जा रहे हैं। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.